राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, सावन पूर्णिमा का हमारे धर्मशास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन भगवान शिव का विधि विधान से पूजन किया जाता है, क्योंकि यह सावन माह का आखिरी दिन होता है। इस दिन भोलेनाथ का पूजन करने से भोलेनाथ की असीम कृपा प्राप्त होती है। साथ ही सावन पूर्णिमा भगवान लक्ष्मी नारायण को समर्पित होती है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने से धन का लाभ होता है और कष्टों से छुटकारा मिलता है। यह दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत खास माना जाता है। इस बार की सावन पूर्णिमा पर ग्रह नक्षत्रों के अद्भुत संयोग की वजह से कई दिव्य संयोग का निर्माण हो रहा है। साथ ही इस बार की सावन पूर्णिमा शुक्रवार के दिन है। शुक्रवार का दिन भी धन की देवी माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है, इसलिए इस बार की सावन पूर्णिमा का महत्व कई गुना अधिक बढ़ गया है। सावन पूर्णिमा पूर्वजों को भी समर्पित होती है। इस दिन पवित्र नदी में स्नान करने के बाद पूर्वजों के निमित्त दान अवश्य ही करना चाहिए। ऐसा करने से पूर्वजों की आत्मा को शांति मिलती है, पूर्वज प्रसन्न होते हैं और अपने परिजनों को अपना आशीर्वाद देते हैं। माँ लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु का पूजन करने से माँ लक्ष्मी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं। साथ ही इस दिन आर्थिक संकट से जुड़ी समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए कुछ खास उपाय भी किए जाते हैं, जिनसे माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो व्यक्ति की आर्थिक उन्नति के रास्ते खोलती हैं और वे प्रगति करता है। अगर आपके पारिवारिक रिश्ते अच्छे नहीं हैं, घर परिवार में प्रेम नहीं है, या फिर आप चंद्रदेव से संबंधित किसी दोष से पीड़ित हैं, तो आपको पूर्णिमा की रात को चंद्रमा को अर्घ्य अवश्य ही देना चाहिए। ऐसा करने से चंद्रदेव की कृपा से पारिवारिक रिश्ते अच्छे होते हैं और चंद्र दोष भी दूर होता है। इस दिन सामर्थ्यानुसार जरूरतमंद व्यक्तियों को भोजन कराकर दान देना चाहिए। ऐसा करने से कष्टों से छुटकारा तो मिलता ही है, साथ ही भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही चंद्रदेव की भी कृपा प्राप्त होती है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने के साथ ही कुछ आसान से उपाय भी अवश्य ही करें, जिससे पूरे साल भर भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा आप पर बनी रहे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको पूर्णिमा के इस शुभ संयोग पर करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी के साथ ही पितरों का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है, पितृ दोष से भी मुक्ति मिलती है। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा से जीवन भर धन की कोई कमी नहीं रहती, धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं, साथ ही दुख दरिद्रता का नाश हो जाता है।
पितरों के आशीर्वाद से कष्टों से भी छुटकारा मिलता है। पुराणों के अनुसार पूर्णिमा तिथि के स्वामी भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी हैं, इसलिए इस दिन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की पूजा करने से कष्टों से छुटकारा मिलता है और घर में सुख समृद्धि आती है। पुराणों में पूर्णिमा का दिन बेहद पवित्र माना जाता है। कहते हैं इस दिन लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन परिवार में सुख शांति बनाकर रखनी चाहिए और किसी से कटु वचन नहीं बोलने चाहिए। इस दिन दरवाजे पर आने वाले गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान अवश्य ही करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन चावल का दान करना भी बहुत शुभ होता है। ऐसा करने से चंद्र ग्रह से संबंधित दोष दूर होते। पितरों को प्रसन्न करने के लिए और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए एक शुद्ध लोटे में आप जल भरें। जल में थोड़ी सी चीनी और थोड़े से काले तिल डालें। अब इस जल को आप दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके चढ़ा दें। जल चढ़ाते समय ओम पितृभ्य नमः, ओम पितृभ्य नमः इस मंत्र का जाप करते रहें। जल चढ़ाने के बाद भी 21 बार आप ओम पितृभ्य नमः मंत्र का जाप करें। दक्षिण दिशा पितरों की दिशा मानी जाती है। पूर्णिमा के दिन इस तरह जल चढ़ाने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं। जल चढ़ाने के बाद पितृदेव को प्रणाम करें। अपनी सभी जाने अनजाने में की गई गलतियों की क्षमा मांगे। इससे पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है और पितृदोष से भी मुक्ति मिलती है। पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी को ग्यारह कौड़ियाँ अर्पित करें। माँ लक्ष्मी के सामने एक लाल रंग के कपड़े पर आप ग्यारह कौड़ियाँ रखें। अब माँ लक्ष्मी का पूजन करें और फिर माँ लक्ष्मी को तिलक लगाने के बाद हल्दी से सभी कौड़ियों पर तिलक लगाएं। अगले दिन सुबह इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख लें या अपने धन रखने के स्थान पर रख लें। इस उपाय से घर में धन की कोई भी कमी नहीं होती। इसके पश्चात प्रत्येक पूर्णिमा के दिन इन कौड़ियों को अपनी तिजोरी से निकालकर माता के सम्मुख रखकर उन पर पुनः हल्दी से तिलक करें। फिर अगले दिन उन्हें लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख लें। ऐसा करने से आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहेगी। कौड़ी माँ लक्ष्मी को अति प्रिय है। मान्यता है जहाँ कौड़ी होती है वहाँ माँ लक्ष्मी सदैव वास करती हैं। पूर्णिमा की रात को झाड़ू का एक आसान सा उपाय करके आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं, क्योंकि झाड़ू माँ लक्ष्मी का ही प्रतीक मानी जाती है। झाड़ू हमारे घर से गंदगी हटाती है और दरिद्रता को दूर करती है।
पूर्णिमा की रात को झाड़ू का ये आसान सा उपाय करने के लिए आप अपने घर के उत्तर पूर्व कोने को साफ करें। अब आप एक नई झाड़ू लें या फिर आप रोजाना जिस झाड़ू से अपने घर में झाड़ू लगाते हैं उस झाड़ू को भी ले सकते हैं। इस झाड़ू को लेकर आप कपड़े से पोंछकर साफ कर दें। इसके बाद इस झाड़ू को आप अपने घर के साफ उत्तर पूर्व कोने में लिटाकर रख दें। ध्यान रखें, इस उपाय को करने के लिए आप ऐसी झाड़ू ना लें जो आप इस्तेमाल नहीं करते, यानी कि जो झाड़ू बेकार हो गई है। आपको ऐसी ही झाड़ू लेनी है जिसका आप इस्तेमाल करते हैं या बाद में करेंगे। झाड़ू की पूजा करने के लिए झाड़ू के हैंडल पर आप कलावे से तीन लपेट लगाएं और एक गांठ बांधें। इसके बाद आप झाड़ू के हैंडल पर हल्दी और कुमकुम से तिलक करें। फिर अपने हाथ में एक पुष्प लें, थोड़े से साबुत चावल लें, थोड़ी सी हल्दी कुमकुम लें। अब माँ लक्ष्मी का स्मरण करते हुए जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी का जाप करते हुए आप यह पुष्प झाड़ू पर चढ़ाएं। थोड़ी सी साबुत चावल, हल्दी कुमकुम लें और अगर पुष्प हो तो पुष्प भी लें। अब आप हल्दी कुमकुम चावल और पुष्प को झाड़ू के ऊपर छिड़कें। अब एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। इसके बाद माँ लक्ष्मी को हाथ जोड़कर प्रणाम करें और उनसे अपने घर में से गरीबी और दरिद्रता को दूर करने की प्रार्थना करें। घर में Sukh समृद्धि और सौभाग्य की भी प्रार्थना करें। ध्यान रखें, झाड़ू ऐसे स्थान पर रखी है जहां रात में आपकी निगाह पड़ेगी, तो आप उस झाड़ू पर रात में कोई कपड़ा ढक दें। सुबह उठकर आप झाड़ू के पास जाकर पहले माँ लक्ष्मी को प्रणाम करें। इसके बाद झाड़ू उठाकर सबसे पहले अपने रसोई घर में झाड़ू लगाएं और फिर पूरे घर में झाड़ू लगाएं। पूर्णिमा की रात को ये आसान सा उपाय करने से माँ लक्ष्मी की कृपा से घर से गरीबी और दरिद्रता दूर हो जाती है और Sukh समृद्धि सौभाग्य का वास होता है। अगर आप धन धान्य की कामना रखते हैं तो आपको पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। इस दिन श्री सूक्त, कनक धारा स्त्रोत, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। माता लक्ष्मी की पूजा के साथ इनमें से यदि एक का भी पाठ आप श्रद्धा भाव से करते हैं तो माता लक्ष्मी अवश्य ही प्रसन्न होकर Sukh समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। खीर माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है। पूर्णिमा के दिन केसर की खीर का माँ लक्ष्मी को भोग लगाया जाता है। फिर इसके पश्चात यह खीर कन्याओं में प्रसाद के रूप में बांट दें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं।
इसके अलावा इस दिन माँ लक्ष्मी को उनकी प्रिय वस्तुएँ जैसे मखाना, सिंघारा, नारियल, सफ़ेद बर्फ़ी और अक्षत ज़रूर ही अर्पित करें। आप चाहते हैं कि धन, सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य की देवी माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से वास करें तो आप अपने घर में साफ़ सफ़ाई रखें, घर में लड़ाई झगड़े ना करें, बड़ों का सम्मान करें और बच्चों से प्यार करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जहां लड़ाई झगड़े होते हैं, कोई गलत कार्य होता है या गंदगी होती है, बड़ों का अपमान होता है, वहां माँ लक्ष्मी कभी भी वास नहीं करती। पूर्णिमा के दिन भगवान शिव जी का भी पूजन अवश्य ही करना चाहिए। परिवार में सुख सौभाग्य के लिए और रोग और संकट दूर करने के लिए पूर्णिमा के दिन भगवान शिव जी को सफेद चंदन एवं सफेद फूल चढ़ाते हुए साबूदाने की खीर का भोग लगाना चाहिए। ऐसा करने से परिवार में सुख सौभाग्य की वर्षा होगी, रोग और संकट दूर रहते हैं। पूर्णिमा के दिन चंद्रदेव का पूजन करने का भी विशेष महत्व होता है। जिस भी व्यक्ति को जीवन में धन संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, उन्हें पूर्णिमा के दिन चंद्रोदय के समय चंद्रमा को कच्चे दूध में चीनी और चावल मिलाकर ओम ऐं क्लीं सोमाय नमः मंत्र का जाप करते हुए अर्घ्य देना चाहिए। इससे धीरे धीरे आर्थिक समस्याओं का निराकरण हो जाता है। पूर्णिमा के दिन ये आसान से उपाय करके आप भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी के साथ ही समस्त देवी देवताओं का भी आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सके। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब।